लेटिस्ट न्यूस के लिए सब्सक्राइब करें और न्यूस अपडेट के लिए बेल आइकॉन पर प्लिक करें नमस्कार असम के गवरनर प्रफिसर जगदिश मुखी जी केंद्र में मेरे सिख्षा मंत्री स्री रमेश पुखरियाल नुशंग जी असम के मुख्यमंत्री स्रीमान सर्वारन सोनवाल जी तेजपूर इन उनिवर्सिटी के वाईचांसर प्रफिक्ये जैन जी अन्य फेकल्टी मेंबर्स और तेजपूर इनिवर्सिटी के तेज़स्वी टलेंटेट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आज बारा सो से जादा स्टूडेंट्स के लिए जीवन भर याद रहने वाला अक्षण है आपके सिक्षक, प्रफेसर्स, आपके माता, पिता के लिए आज का दिन बहुत एहम है और सबसे बड़ी बात, कि आज से आपके करियर के साथ तेजपूर युनिवर्सिटी का नाम हमेशा के लिए जुड़ गया है आप आज जितना खुश है, उतना ही मैं भी हूँ आज आप अपने भविश्य को लेकर जितनी आशा से भरे हुए हैं, उतना ही मेरा आप सब पर अपार विश्वास है मुझे भरोसा है कि आपने तेजपूर में रहते हुए तेजपूर युनिवर्सिटी में जो सीखा है वासम की प्रगती को, देश की प्रगती को गती देगा, नई उचाई देगा साथियों, इस भरोसे की कई वज़े भी है पहला, तेजपूर का ये अितिहासिक स्थान, इसके पावरानिक इतिहास से मिलने वाली प्रेरणा दूसरा, तेजपूर विश्व विद्धाले में, आप जो काम कर रहे हैं वो मुझे बताया गया है, कि वो बहुती उत्सा जगाता है और तीसरा, पूर्वी भारत के सामर्थ पर यहां के लोगों, यहां के नवजवानों की ख्षमतों पर राष्ट निर्मान के उनके प्रयासों पर सिरफ मेरा ही नहीं, देश का भी अटूट विश्वास है साथियों, अभी एवार्ड और मेडल देने से पहले जो इनिवर्सिटी एंथम गाया गया है उसमें नहीं तभाव तेजपूर के महान इतिहास को नमन करता है मैं इसकी कुछ पंक्तियां दोहराना चाहता हूँ और इसलिए भी दोहराना चाहता हूँ क्योंकि ये असम के गव्रव, भारत रत्न, भुपेन हजारिकाजी ने लिखी है उन्हाने लिखा है जिया भुमरा सेत्व हो जहां ज्यान की जोती हो ऐसे स्थान पर विराजमान है तेजपूर विश्विद्याल है इन तीन पंतियों में भुपेन्दा ने कितना कुछ वर्णित कर दिया है अगनी घड का राजकुमार, अनिरुद्ध, राजकुमारी उशा, भगवान स्रीकर्ष्ण से जुड़ा इतिहास महान ओहों शुर्विर, कलिया भोमारा फुकुर की दिर्धुष्ट्री, ज्यान का भंडार, ये तेजपूर की प्रेणा है भुपेन्दा के साथ ही जोती प्रसाद अग्रवाल, विश्णु प्रसाद राभा, ऐसे महान व्यक्तित्व तेजपूर की पहचान रहे हैं, आप इनकी कर्म भूमी में, जन्म भूमी में पड़े हैं, और इसलिए आप में गर्व का भाव होना, और गर्वरो के कारण आत्म विश्वात से भरा हुआ आपका जीवन होना, ये भहुत स्वाभावी हैं, साथियों, हमारा देश इस वर्ष अपनी आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा है, सेंकडो वर्षों की गुलामी से मुक्ति दिलाने के लिए, असम के अंगिनत लोगों का योगदान है, जो उस समय थे, उन्होंने देश की आजादी के लिए जीवन दे दिया, अपनी जवानी खपा दी, अब आपको नए भारत के लिए, आत्म निर्वर भारत के लिए जी करके दिखाना है, जीवन को सार्थक करके दिखाना है, अपसे लेकर भारत की आजादी के सो वर्ष पुरे होने तक, ये 25-26 साल आपके जीवन के भी स्वाननिम बर्ष है, आप कल्पना कीजिए, 1921 में जो नौजवान, जो बेटी आपकी उमर की होगी, आज आप जिस उमर के होगे, 1921-21 के कालखन में वो क्या सपने देखते होंगे, वो अपने किन बातों के लिए जीवन ढालते होंगे, किन कामों की पूर्ति के लिए अपने आपको खपाते होंगे, अगर थोड़ा सा स्मरन करें सो साल पहले, आप ही की उमर के लोग क्या करते थे, तो आज आगे के लिए आपको क्या करना, ये सोचने में देर नहीं लगेगी, ये आपके लिए गोल्डन प्रियर्ड है, तेजपुर का तेज, पूरे भारत में, पूरे विश्व में फ्यलाईए, असम को, नौर्थिष को, विकास की नई उचाईयों पर ले जाएए, हमारी सरकार, आज जिस तरह नौर्थ इसके विकास से जूटी है, जिस तरह कनेक्टिविटी, एजुकेशन, हेल्थ, हर सेक्टर में काम हो रहा है, उससे आपके लिए, अनेकों रही संभावनाएं बन रही हैं, इन संभावनाओं का, पूरा लाब उठाईए, आपके रिप्यास ये बताते हैं, कि आप में एक शमता भी है, नया सोचने, नया करने का सामर्थ भी है, साथियों, तेजपूर युनिवर्सिटी की एक पहचाम, अपने इनोवेशन सेंटर के लिए भी है, आपके ग्रास रूट इनोवेशन्स, वोकल फोर लोकल को भी, नई गती देते हैं, नई ताकत देते हैं, ये इनोवेशन्स, स्थानिय समस्चाओं को सुलजाने में काम आ रहे हैं, जिससे विकास के नए द्वार खुल रहे हैं, अब जैसे मुझे बताया गया, कि आपके डिपार्टमेंट अब केमिकल साइंस ने, पीने के पानी को साफ करने के लिए, एक कम किमत वाली आसान टेक्नोलोजी पर काम किया है, इस का लाप असम के अनेक गाउं को हो रहा है, बल्कि मुझे तो यह बताया गया, कि अब यह नई टेक्नोलोजी चतिशगड में, उड़ी सा में, बिहार में, करनाटर का, राजवतान, जैसे राज्यों तक भी पहुँच रही हैं, मतलब यह आपकी किर्थी पता का फैल रही है, भारत में इस प्रकार की टेक्नोलोजी के विकास से, हर गर जल पहुचाने का जल जीवन मिशन को जो सपना है, उसको एक ससक्तिकन होगा, साथियों, पानी के अलावा, गाउं में वेश्ट एनर्जी, कचरे से कंचन, इसमें बदलने का जो बीड़ा, आपने उठाया है, उसका प्रभाव भी बहुत बड़ा है, फसलों के अवसेश, हमारे किसानों और हमारे परियावरण, दोनों के लिए बड़ी चुनोती है, बायो गैस और और ओर्गनिक फर्टिनलाजर से जूड़ी, एक स्वस्त्री और प्रभावी टेकनोलोजी को, उसको लेकर जो काम आप अपनी उनिवर्सिटी में करना है, उससे देश की एक बहुत बड़ी समस्य आहल हो सकती है, साथियों, मुझे ये भी जानकारी दी गई हैं, कि तेजपुर उनिवर्सिटी नौर्थ इसकी बायो डायर्वर्सिटी और रीच हेरिटेज को समरक्षित करने का भी अभ्यान चला रही है, नौर्थ इसके आदिवासी समाज की वो भाषाएं, जिन पर विलुप्त होने का खत्रा है, उनको डॉक्युमेंट करना बहुत सरहानिय काम है, इस तरह संत स्रिमंत संकर देव जी की जन्म भूमी, इसके नौगाओं के बाता द्रव स्थान में सद्यों पुरानी लकडी पर उकेरी गई कला का, उसका प्रिजिर्विशन हो, या फिर गुलामी के कालखण में लिखी गई, असम की किताबों और प्रेपर्स का डिजिटिकला हो, आप वाकई इतने विवित कामों पर लगे हुए हैं, कोई भी इसको सुनेगा, उसको घर्व होगा, कि इतना दूर हिंदुस्तान के पूर्वी छोर पर, तेजपूर में ये तपस्या हो रही है, साधना हो रही है, आप वाकई कमाल कर रहे हैं, साथियों, मैंने जब इतना कुछ जाना, तो मन में ये सवाल भी आया, कि स्थानिय विशव पर, स्थानिय आवश्च्टाव पर, इतना काम, इतनी रिसर्च करने की पिरणा, आपको कहां से मिलती हैं? इसका जबाब भी, तेजपूर उनिवर्सिटी केंपस में ही हैं, अब जैसे आपके होस्टेल्स, चराईदेव, निलांचल, कंचन जंगा, पटकाई, धानसिरी, सुवनसिरी, कोपिली, ये सभी परवतों, चोटियों और नदियों के नाम पढ़ हैं, और ये सिर्फ नाम नहीं हैं, ये जीवन की जीती जाकती प्रेना भी है, जीवन यात्रा में हमें अनेक मुश्किलों, अनेक परवतों का सामना करना पढ़ता है, कई नदियों को पार करना पढ़ता है, एक बार का काम नहीं होता, आप एक परवर चड़ते हैं तो फिर दूसरी की तरह बढ़ते हैं हर प्रवात औरन के साथ आपकी जानकारी भी बढ़ती हैं आपका एक्सपर्टाइज भी बढ़ती है और नई चुनोतियों को लेकर आपका परस्पेक्टिव तयार हो जाता है इती तरह नदिया भी हमें बहुत कुछ सिखाती है नदिया कही साहा एक धाराओं से मिलकर बनती है और फिर समंदर में मिल जाती है हमें भी जीवन में अलग-अलग लोगों से ग्यान देना चाहिए सीखना चाहिए और उस सीख के साथ आगे बढ़ते हुए अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहिए साथियों जब आप इसी एप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो असम नौर्थीस देश के विकास में अपना योगदान दे पाएगा अपने देखा होगा कोरोना के इस कान में आत्म निर्भर भारत अभ्यान हमारी वोकेबलरी का अहम हिस्सा हो चुका है हमारे सपनों के अंदर वो घुल मिल गया है हमारा पुर्शार्थ, हमारे संकल्प, हमारी सिद्धी, हमारे प्रयास, सब कुछ उसके इर्द-गिर्द हम अनुभव कर रहे हैं लेकिन आखिरी अभ्यान है क्या आखिर बढलाओ क्या हुआ रहा है क्या यह बढलाओ सिर्फ रिसोर्सिज में हैं क्या यह बढलाओ सिर्फ फीजिकल इंफरसेक्चर में हैं क्या यह बढलाओ सिर्फ टेक्नोलोजी में हैं क्या बढलाओ सिर्फ बढ़ती, एकोनामिक और स्ट्राटेजिक माइट का हैं ऐसे हर सवाल का जवाब हामे है, लेकिन इन में से भी जो सबसे बड़ा परिवर्तन हैं, वो है इंस्टिंक का, एक्षन और रियक्षन के नजरिय का है, हर चुनोती, हर समस्या से निपटना का, हमारी हुआ देश का अंदाच, देश का मिजाच, अब कुछ हट कर है, इसका एक ताजा उदाहरा, तो अभी हमें क्रिकेट की दुनिया में देखा है, आप लोगों में से बहुतों ने भारती क्रिकेट टीम के ऑस्ट्रेलिया तूर को फॉलो किया होगा, इस तूर में क्या-क्या चुनोतीया हमारी टीम के सामने नहीं आई, हमारी इतनी बुरी जी से हम उब्रे भी और अगले मैच में जीत हासिल की चोट लगने के बावजूत हमारे खिलाडी मैच बचाने के लिए मैदान पर डटे रहे चैलेंजिंग कंडिशन्स इसमें निराज होने के बयाए हमारे युवा खिलाडियों ने चैलेंज का सामना किया नए समाधान तला से कुछ खिलाडियों में अनुभव जरूर कम था लेकिन होसला उतना ही बुलत दिखा उनको जैसे ही मौका मिला उन्होंने इतिहास बना दिया एक बहतर टीम को अपने टैलेंट और अपने टेंपरामेंट में वो ताकत थी जिससे उन्होंने इतने अनुभवी टीम को इतने पुराने खिलाडियों की टीम को पराजित कर दिया युवासाथियों क्रिकेट के मैदान पर हमारे खिलाडियों की ये पर्फर्मंस सिर्फ स्पोर्ट के लिहाँ से इंपॉर्टन नहीं है एक बहुत बड़ा लाइफ लेशन भी है पहला लेशन ये कि हमने अपनी एबिलीटी पर विश्वास होना चाहिए दूसरा लेशन हमारे माइंड सेट को लेकर है हम अगर पॉजिटिव माइंड सेट से लेकर आगे बढ़ते हैं तो रिजल्ट भी पॉजिटिव ही आएगी त्रीसरा हो सबसे हम लेशन अगर आपके पास एक तरफ सेफ निकल जाने का अप्शन हो और दूसरी तरफ मुश्टिल जित का विकल्प हो तो आपको विजय का अप्शन जरूर एक्स्प्लोर करना चाहिए अगर जीतनी की कोशिश में कभी कभार असभलता भी हाथ लगे तो इसमें कोई नुक्षान नहीं है रिस्क लेने से प्रयोग करने से डरना नहीं है हमें प्रोएक्टिव और फियरलेस होना ही पड़ेगा हमारे भीतर जो फेलियोर का डर होता है हम जो अननेसे से डिप्रेशर अपने उपर लेते हैं उससे जब आप बहार निकलेंगे तो फियरलेस बनकर उभरेंगे भी साथियों हमसले से भरा हुआ अपने लक्षों के प्रती समर्पित भारत सिर्फ क्रिकेट की फिल पर दिखता ऐसा नहीं है आप भी तो इसी ही एक तस्वीर हैं आप आप में जबात से सेल्फ कॉंफरेंस से भरे हैं आप लिट से हड़कर सोचने और चलने में डरते नहीं हैं आपके जैसे इसी युवा उर्जा ने कोरोना के खिलाप अपने लडाए में भारत को बहुत मजबुती दी हैं आपको याद होगा इस लेडाए की शुरूवात में ऐसी आशंगय जताई गई थी कि इतनी वड़ी आबादी वाला भारत रिसोर्स इसके अभाव में कोरोना से तभाव हो जाएगा लेकिन भारत ने दिखाया कि रिजॉल और रिजिलियंस अगर आपके पास हैं तो रिसोर्सी तैयार होते देर नहीं लगती भारत नहीं यही किया भारत ने हालत से समझोता करने के बजाए मुसीबत बड़े इसका इंतजार करने के बजाए तेजी से फैस्ट ले लिए प्रोएक्टिव होकर फैस्ट ले लिए इसी का परणाम है कि भारत वायरस से ज्यादा प्रभावी रूप में बढ़ पाया प्रभावी रूप से लड़ पाया Made in India सॉलूशन से हमने वाइरस के फ़लाव को कम किया अपने हेल्द इन्फ्रा को बहतर किया अब हमारे वैक्सिन से जुड़ी रिसर्च और प्रोडॉक्षन की खमता भारत के साथ साथ दुनिया के नेक देशों को सुरक्षा कवज का विश्वाद दे रही है अगर हम अपने वैज्ञानी को अपने रिसर्चर्स अपने स्कॉलर्स अपने साइंटिस अपनी इंडस्टी की ताकत पर वरोसा ना करते तो क्या ये सफलता संभव हो पाते हैं और साथ यों सिर्फ हेल्ट सेक्टर ही क्यों हमारा डीजिटल इंफास के जर ही लीजिए अगर हम भी ये मान कर बैठ जाते कि भारत में लिट्रसी के भाव में डीबीटी डारेक मेनिफिट ट्रांसफर और डीजिटल लेंदेन संभव नहीं है तो क्या कोरोना जैसे संकट में सरकार गरीब से गरीब तो कितने प्रभावी डंग से पहुँच पाती आज जिस फिंटेक में डीजिटल इंक्लूजन में हम दुनिया के अगरनी देशों में सामिल हैं वो क्या कभी संभव हो पाता आज का भारत समस्या के समाधान के लिए एक्सपरिमेंट से भी नहीं डरता और बड़े स्केल पर काम करने से भी पीछे नहीं अडरता सबसे बड़ा बैंकिंग इंक्लूजन अभियान भारत में हो रहा है टॉइलेट बनाने का सबसे बड़ा अभियान भारत में हर गरीब परिवार को घर देने का अभियान भारत में गर गर जल पहुँचाने का सबसे बड़ा अभियान भारत में सबसे बड़ी health insurance scheme भारत में और अब सबसे बड़ा टीका करन अभ्यान भी भारत में इन सबका पहुत बड़ा लाब नौर्थ इसको हुआ है असम के लोगों को हुआ है ऐसे कारकम तभी चल सकते हैं जब देश और समाज आत्म विश्वात से भरा हो देश यथा स्थित्री को बदलने के लिए इनोवेट करने के लिए पूरी शक्ति लगा रहा हो साथियों आज जिस प्रकार दुनिया में भारत में नई टेक्नलोजी का प्रसार हो रहा है उससे हर छेत्र में नई संभावनाय पैदा हो रही है आज हम बीना ब्रांच के बैंक, बीना शोरूम के रिटेल बिजनेश, बीना डाइनिंग हॉल के क्लाउट किचन ऐसे अनेक प्रयोगों को रोज मना की जिन्दगी में देख रहे हैं ऐसे में ये भी संभाव है कि भविश की उनिवर्सिटी पूरी तरह से बर्चुल हो और दुनिया भरते स्टूडन्स और फैकल्टीज किसी भी उनिवर्सिटी का हिस्षा बन सके इस प्रकार की ट्रांस्फर्मेशन के लिए हमारे पास एक जरूरी रेगुलेटरी फ्रेम पर खोना बहुत जरूरी है नई नेशनल एडुकेशन पॉलिसी ने माध्यम से लगातार उसकी कोशिश की जा रही है इस पॉलिसी में टेक्नलोजी के जादा से जादा उप्योग मल्टी डिसिप्लिनरी एडुकेशन और फ्रेक्सिबिलिटी को प्रोशाइट किया जा रहा है नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जाटा और डाटा अनालेटिक्स के लिए हमारे एजुकेशन सिस्टिम को तयार करने पर बल देती है डाटा अनालेटिक्स की मदद से एडमिशन से लेकर टीचिंग और इवेलुशन तक पूरी प्रक्रिया बहुत बैतर हो जाएगी मुझे विश्वाथ है कि तेजपुर उनिवर्सिटी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के इन लक्षों को सिद्ध करने में अहेम भूमिका निवाएगी मुझे तेजपुर उनिवर्सिटी के ट्रैक रिकॉर्ड और उसके सामर्थे पर पूरा भरुसा है और मैं अपने स्टूडन साथियों को यह बात विशेश तरपर कहूंगा कि जब आपकी फॉर्माल एजुकेशन पूरी होती है तो आप सिर्फ अपने फूचर के लिए नहीं बलकि रास के फूचर के लिए यह काम करते हैं आप उसे एक बात याद रखें अगर आपका परपज उचा है तो आपको जीवन के उतार चड़ाव से उतना असर नहीं पड़ेगा आपके जीवन के आने वाले 25-26 साल आपके केरियर के साथ साथ देश के भाग्य को भी तै करने वाले हैं मुझे विश्वास है कि आप सभी देश को नई उचाई पर पहुँचाएंगे 2047 जब देश आज़ादी का सो साल मनाते होगा तो यही 25-26 साल का कालखन आपके योगदान से आपके पुर्शारते आपके सपनों से बनाववा होगा कलपना कीजिए आज हदी के शतकवें आपके पटी साल कितना बड़ा रोल पैदा करने वाले हैं आईए सातियों अपने आपको उन सपनों के लिए सज्ज कीजिए चल पड़े संकल्प के साथ चल पड़े सपनों को लेकर चल पड़े सिद्धी पाने के मकसद से निकल पड़े देखिए जीवन सफल ताओं की एक-एक उचाई को पार करता जाएगा आज के इस पवित्र उशर पर आपके परिवार जनों को आपके सिख्षक जगत को आपकी सभी फाकिल्टीज को आपके सपनों को सबको बहुत-बहुत शुब कामनाई देता हूँ अनन्त शुब कामनाई देता हूँ बहुत-बहुत आभार पर मोर न्यूस अपडेट्स दू सब्सक्राइब, लाइग, शेर और कमेंद, क्लिपर 28